नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। आज हम बात करेंगे एक ट्यूमर जिसका नाम कार्सिनोइड से है, लेकिन उससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि अगले वीडियो में क्या है। हम यहाँ पे दो बड़े सवाल का आंसर करना चाहेंगे। वो ये है कि पहला सवाल कि क्या Carcinoid tumor हमेशा कैंसर होता है, और दूसरा क्वेश्चन ये है कि क्या इसका इलाज दवाई से संभव है, ब्रोंकोस्कोपी से या फिर सर्जरी से होगा। तो आप ये वीडियो जरूर देखिएगा और इसके अगला वीडियो जिसके बारे में हम इन दो पार्ट में डिवाइड करेंगे। पहले पार्ट के अंदर हम बात करेंगे इसके होता क्या है, लक्षण क्या है, और दूसरे वीडियो के अंदर कि इसका निदान कैसे करना है और इसका ब्रोंकोस्कोपी या सर्जरी से जो भी इलाज होगा उसके बारे में हम सेकंड पार्ट में बात करेंगे। अब पहला क्वेश्चन जब हम इसकी बात कर रहे हैं तो सबसे पहले जो समझने वाली चीज है कि ये बीमारी क्या है, इसका नाम क्या है, कि Carcinoid tumor होता क्या है। Carcinoid tumor एक प्रकार का न्यूरोएंडोक्राइन Tumor होता है। न्यूरोएंडोक्राइन बोलने का मतलब है कि ये एक नॉर्मल टाइप की सेल होती है जो हमारे शरीर में अलग-अलग अंगों के अंदर हो सकती है। ये अंग हो सकता है फेफड़ा हो, हो सकता है आंत हो, हो सकता है लिवर हो, या हो सकता है किसी और हिस्से के अंदर हो। जब ये ट्यूमर बनता है तो नॉर्मली ये समझने वाली बात होती है कि ट्यूमर का बनने का कारण क्या होता है कि एक नॉर्मल सेल जिसकी ग्रोथ एबनॉर्मल तरीके से होती है, फास्ट तरीके से होती है, और वो ग्रोथ उस एरिया के बाकी सारी सेल्स का खाना खुद खा के और वो अपने आप को स्ट्रॉन्ग बना लेती है, मजबूत बना लेती है, जिसकी वजह से हमको बाद में जाके समस्या होती है या प्रॉब्लम होती है। अब हम बात करें कि क्या ये एक गंभीर समस्या का प्रकट कर सकती है या एक ये नॉर्मल टाइप का ट्यूमर होता है जो हमको प्रॉब्लम क्रिएट करता है। तो उससे पहले समझने वाली बात है कि कार्सिनोइड को हम क्लासीफाई कर सकते हैं। बेसिकली ये एक बेनाइन ट्यूमर है, ये कैंसर नहीं है। लेकिन कैंसर नहीं है इसका मतलब ये नहीं है कि इसका इलाज हमको नहीं कराना है या ये हमारे लिए कभी भी खतरनाक नहीं हो सकते या घातक नहीं हो सकते हैं। कार्सिनोइड घातक हो सकते हैं या खतरनाक हो सकते हैं क्योंकि ये धीरे ग्रो करते हैं, लेकिन ये ग्रो करते रहते हैं, ये रुकते नहीं है कहीं पे भी। ऐसा नहीं होता है कि ये रुक गए हैं एक टाइम के बाद या एक लिमिट के बाद, ऐसा कुछ नहीं होता है। ये धीरे धीरे करके ग्रो करते हैं और ये ऐसी जगहों पे ग्रो करते हैं जिसकी वजह से हमारे शरीर का वो जो वाइटल ऑर्गन्स होते हैं उन जगहों पे होने की वजह से हमारे लिए समस्या जो है वो गंभीर बन जाती है। अब जब हम बात कर रहे हैं कि ये फेफड़े के अंदर या फेफड़े वाले हिस्से के अंदर कार्सिनोइड की बात कर रहे हैं तो कहाँ पे हो सकता है, ये हो सकते हैं हमारी जो मेन सांस की नली है जिसको हम ट्रेकिया कहते हैं, नीचे आते हैं तो ट्रेकिया नीचे दो पार्ट में डिवाइड होता है, उसको हम ब्रोंकस कहते हैं, लेफ्ट मेन ब्रोंकस और राइट मेन ब्रोंकस। उसके अलावा अगर नीचे जाते हैं तो ब्रोंकस छोटे ब्रोंकस के अंदर डिवाइड होता है, जिसको हम सेगमेंटल ब्रोंकस, लोबार ब्रोंकस और उसके आगे सेगमेंटल ब्रोंकस होता है, और कभी-कभी ये फेफड़े के अंदर भी हो सकते हैं। प्रॉब्लम क्या हो सकती है? प्रॉब्लम ये हो सकती है कि हमारा सांस का रास्ता जो है वो एक छोटी नली है और उस नली के एक हिस्से के अंदर अगर ये ओरिजिनेट होता है तो ये धीरे-धीरे करके संभावना ये बनेगी कि वो नली बंद हो सकती है या उस नली के अंदर सांस लेने में हमको दिक्कत आ सकती है। जो कार्सिनोइड बनता है वो किसी नली की वॉल से ओरिजिनेट होता है। ऐसा नहीं है कि ये एक पार्ट से ओरिजिनेट हो रहा है या इसका एक लेयर से ओरिजिनेट होता है, वैसा नहीं है। ये नली के एक हिस्से से ओरिजिनेट होगा। वो नली हमारी हो सकती है सांस की नली हो, जिसको हम ट्रेकिया कहते हैं, ब्रोंकस या लोबार ब्रोंकस या सेगमेंटल ब्रोंकस या उसके आगे जो मेन फेफड़ा होता है उसके अंदर भी हो सकता है। कॉमनली अगर हम बात करें तो ये कार्सिनोइड ट्यूमर जो है वो एंडोब्रोंकियल होता है, लेकिन इसका एक्स्ट्रा ब्रोंकियल कंपोनेंट भी हो सकता है। कहने का मतलब ये हुआ कि ये ल्यूमन के अंदर भी हो सकता है, ल्यूमन जो हमारा ट्रेकिया होता है उसके अंदर भी हो सकता है और उसके बाहर भी हो सकता है। आधा कंपोनेंट अंदर है और आधा कंपोनेंट बाहर है, ये दोनों तरीके से हो सकता है। अगर ये कैंसर नहीं है तो इसकी पॉसिबिलिटी है कि क्या ये दूर तक फैल सकता है? नहीं। अगर फेफड़े का कार्सिनोइड है तो यूजुअली ये फेफड़े के अंदर ही रहता है, फेफड़े से बाहर नहीं जाता है। लेकिन इसका दूसरा कंपोनेंट ये होता है कि लोकली फैल सकता है। लोकली का मतलब क्या हुआ कि जैसे फेफड़े के अंदर है या विंड पाइप के अंदर है तो आसपास गांठें होती है जिसको हम लिम्फ नोड कहते हैं, ये लिम्फ नोड के अंदर जा सकता है। अब आगे बढ़ने से पहले कार्सिनोइड दो टाइप का होता है, जिसको हम अगर समझने की कोशिश करें तो एक होता है टिपिकल और दूसरा होता है Atypical. Atypical कार्सिनोइड की ज्यादा पॉसिबिलिटी होती है कि वो गांठों में जाने की जा सकता है, और गांठें लिम्फ नोड होती है तो लिम्फ नोड भी पॉजिटिव हो सकता है और वो भी पॉजिटिव होने के बाद ग्रोथ कर सकती है और ग्रोथ करके वो आसपास के एरिया को इन्वॉल्व कर सकती है। अब आते हैं कि कार्सिनोइड के लक्षण क्या हो सकते हैं। अब मैंने पहले बताया था कि ये एक ऐसा ट्यूमर है जो ल्यूमन के अंदर ग्रो करता है। ल्यूमन मतलब कि हमारी नली के अंदर ग्रो करता है, तो धीरे-धीरे जब ग्रो करेगा तो सबसे पहले ये छोटा होता है, जैसे जैसे बड़ा होता जाएगा वैसे वैसे इसको मिसडायग्नोसिस होने की पॉसिबिलिटी हाई होती है, क्योंकि कभी-कभी इससे बिल्कुल एकदम खांसी आती है या सांस के अंदर आवाज आती है, और ये अमूमन एक कॉमन प्रॉब्लम होती है कि लोग इसको मिसडायग्नोस करके आस्थमा की तरह ट्रीट कर सकते हैं या इसको ट्यूबरकुलोसिस की तरह ट्रीट किया जा सकता है। ल्यूमन अगर छोटी पड़ गई है और ट्यूमर बड़ा हो गया है तो फिर इसके अंदर सांस की नली में आवाज आनी चालू हो जाती है और धीरे-धीरे करके ये सांस लेने में दिक्कत भी हो सकती है। आप थोड़ा सा चल रहे हो उसके अंदर भी आपको ये प्रॉब्लम आ सकती है। दूसरा इसमें एक प्रॉब्लम आ सकती है जो आती है हिमोप्टेसिस, जिसमें कहते हैं कि खांसी के अंदर खून आने लग सकता है। ये ट्यूमर की ग्रोथ की वजह से, क्योंकि ये वेस्कुलर ट्यूमर होता है और इसके अंदर से खांसी में खून आने की पॉसिबिलिटी होती है, जो एक छोटा-छोटा शुरू में थोड़ा कम-कम आता है और बाद में धीरे-धीरे जैसे ट्यूमर बढ़ता जाता है वैसे-वैसे ये हिमोप्टेसिस बढ़ भी सकता है। उसके अलावा ये ट्यूमर अगर हमारे किसी ऐसे क्रिटिकल पॉइंट पे है, जैसे कि विंड पाइप जहां डिवाइड हो रहा है, एक लेफ्ट में जा रहा है और एक राइट में जा रहा है, तो ये वहां पे भी हो सकता है। उसके आगे अगर ये मान लो मेन ब्रोंकस जो राइट साइड का ब्रोंकस है या लेफ्ट साइड के ब्रोंकस में जा रहा है, तो वहां पे प्रॉब्लम ये होती है कि ये ग्रो करते करते एक टाइम पे पूरा ल्यूमन को ब्लॉक कर देता है और ल्यूमन ब्लॉक करने की वजह से जो आगे का फेफड़ा है वो फेफड़ा कभी-कभी खराब हो जाता है पूरा कंप्लीटली। अगर टाइमली इंटरवेंशन नहीं होगा तो फेफड़े का जो हालत है वो क्योंकि बंद हो गया फेफड़ा, तो उसके अंदर से सांस का आवागमन नहीं होगा और आवागमन नहीं होने की वजह से हमारा प्रॉब्लम ये होगा कि वो फेफड़ा थोड़े टाइम के बाद खत्म हो जाएगा, नष्ट हो जाएगा और वो किसी काम का नहीं रहेगा, उसको किसी सर्जरी से या ब्रोंकोस्कोपी से या दवाई से हम बचा नहीं सकते। इसके अलावा अगर ये ल्यूमन बंद हो गई है तो उसकी वजह से बुखार भी आ सकता है, खांसी आ सकती है, वीकनेस आ सकती है, बहुत सारे जो Symptoms होते हैं जो नॉर्मल फेफड़े की बीमारी में आते हैं वो भी इसके अंदर आ सकते हैं और उसकी वजह से हमें परेशानी हो सकती है। अब अगर ये सारी चीजें हो रही है तो हमको हमारा अगला स्टेप आता है कि हमको इसके निदान के लिए क्या करना चाहिए। उसको हम अगले वीडियो के अंदर या नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि निदान और उस इलाज के लिए हमको क्या करना चाहिए। धन्यवाद।